सब्सक्राइब कीजिए टेग बाइट चैनल को और क्लिक कीजिए बेल आइगन पर लेटस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आज हम गीमेल के कुछ कूल ट्रिक्स को पर बात करेंगे ज़्यादतर लोग जीमेल का यूज करते हैं पर उन्हें जीमेल के कुछ ऐसे फीचर्स हैं जिनके बारे में नहीं मालूम है पर हम उन फीचर्स की मदद से जीमेल का और अच्छे से उज कर सकते हैं तो आज मैं आपको कुछ पांच ट्रिक्स बताऊंगा जिनकी मदद से आप जीमेल को और अच्छे से उज कर सकते हैं तो आएए देखते हैं प्रिव्यू पैन की हेल्प से आप मल्टिपल मेल को एक ही विंडो पे रीड कर सकते हैं जैसे कि आप सभी जानते हैं जीमेल के अंदर हमें कोई अगर मेल को रीड करना हो और उसके बाद अगर हमें सैक्ट मेल को रीड करना हो तो हमें बैक आना पड़ता है तो प्रिव्यू पैन अपका एक अच्छा उप्षन है जिसकी हल्प से आप मल्टिपल मेल को एक ही विंडो के रीड कर सकते हो तो preview pen को enable करने के लिए आपको right side में setting पर जाना है इसके बाद drop down menu से setting को choose करना है इसके बाद आपको lab tap पर जाना है फिर आपको search for a lab में preview pen type करना है इसके बाद आपको enable पर click करना है enable पर click करने के बाद आपको save changes पर click करना है Save Changes पर क्लिक करने के बाद आपका Gmail एक पर Reload होगा Reload होने के बाद आप Right Side में एक New Icon दिखाई देगा यहां से आपको Drop Down Menu से Vertical या Horizontal Split को Select करना है Recommendation यह है कि आप Vertical Split को बैतरी उसके लिए यूज कर सकते हैं तो यह था हमारा Preview Band का feature आप लोग Gmail के स्टार्स के अबार में तो जानते ही होंगे Gmail में Yellow Stars के अलाबा भी कई Color के स्टार्स होते हैं जो जारत लोग नहीं जानते हैं और इन अलग-अलग Colors के स्टार्स को आप अलग-अलग काम के लिए यूज कर सकते हैं तो Gmail में डिफ्रेंस करने के स्टार्स को अनेवल करने के लिए आपको राइट साड में दिये सेटिंग पर जाना है और यहां से ड्रॉप डाउन मैनू से सेटिंग पर क्लिक करना है फिर Genial Tap में जाकर स्टार सेक्शन पर जाएं और यहां से इन यूस सेक्शन में आप डेफरेंस स्टार्स को ड्राइग और ड्रॉप करें इसके बाद सेठेंस करना है Save changes पर click करने के बाद आपके mail में दिये हुए stars पर multiple time click करके आप इन colors के अलगले color के star को use कर सकते हैं जैसे example के लिए yellow star आपका imported mail के लिए red star अर्जंट mail के लिए और जिन mail पर आपने काम कर लिया है उसके लिए green star कई बार imported mail send करते टाइम जल्द बाजी में wrong person को mail चला दाता है और formal mail type करते टाइम अगर ऐसी गलती हो जाए तो एक bad impression परता है तो thanks to Gmail क्यूंकि Gmail पर हमें एक undo send का feature होता है जिसकी help से आप accidentally send mail को cancel कर सकते हैं तो undo send को enable करने के लिए आपको right side में दिये settings पर जाना है उसके बाद drop down menu से settings पर click करना है फिर general tab में जाकर आपको undo send को search करना है और enable undo send पर click करना है आप यहाँ पर send cancellation period भी set कर सकते हैं आप maximum 30 second ही set कर सकते हैं यानि आपके पास undo send के लिए maximum 30 second का time होता है इसके बाद save changes पर click करें अब mail send करने के बाद आपको undo send का feature मिलेगा जिस पर click करके आप mail को stop कर सकते हैं इसके लिए आपको Gmail app के setting पर जाना है और यहाँ से आपको सबसे नीचे आके confirm before sending पर click करना है बटन लेवल एक बहुत अच्छा feature सा Gmail का इसमें आप icons को text में convert कर सकते हैं कई बार icons को सबस्जना बहुत मुश्किल होता है तो इसके लिए आप button level का use कर सकते हैं button level का use करने के लिए आपको settings पर जाना है इसके बाद आपको general tab में आना है और नीचे scroll करने के बाद आपको button level का option मिलता है यहां आपको text पर click करके save changes पर click करना है इसके बाद आपके सारे icon text में convert हो जाएंगे आपको आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज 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 इसको subscribe कीजिए इसको like कीजिए और अपने दोस्तों के साथ share कीजिए क्योंकि ऐसे ही text से related videos में आपके लिए लेकर आता रहूँगा तो मिलते हम अपने अगले वीडियो में take care and bye bye